नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। आप देख रहे हैं झारखंड के number one YouTube channel Jharkhand defence job. तो गाइज आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है नियोजन नीति को लेकर। तो फ्रेंड, सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट के माध्यम से नियोजन नीति का जो सुनवाई होने वाली है उनकी तिथि जारी कर दी गई है। तो फ्रेंड, वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं सुनवाई कब होने वाली है, साथ ही तेरह जिले वाले छात्र का भविष्य अब क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट क्या निर्णय लेती है। तो वीडियो पे आप सभी अंत तक बने रहे। इससे पहले चैनल पे जो भी नए विद्यार्थी है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। आगे की जो भी वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन आएगी, सबसे तेज इस यूट्यूब चैनल से देखने को मिलेगी। तो चलिए सुप्रीम कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर तो जाने से पहले वीडियो को लाइक अवश्य कर दे। तो फ्रेंड, आप सभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं दोस्तों। तो चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूं कब इनकी सुनवाई होने वाली है दोस्तों, और साथ ही जो केस है मर्ज कर दी गई है तो मैं वो भी दिखाऊंगा, ठीक है। सभी के एक साथ सुनवाई होने वाली है। तो चलिए गाइज, आप देख सकते हैं जो कैप्चा संख्या है और केस जो नंबर है मैं फिल कर लिया हूँ इक्यानवे सौ, ठीक है। और जो डायरी जो नंबर है केस नंबर इक्कीस तीन सौ बिरानवे ईयर दो हज़ार बीस। तो चलिए मैं इनको फिल कर लिया, इसके बाद मैं सबमिट बटन पे क्लिक कर ले रहा हूँ गाइज। तो फ्रेंड, सबमिट करने के बाद देखिए यहाँ पर ओपन हो चुकी है, दे, देख सकते हैं सत, Satyajit Kumar versus the state of Jharkhand, case number देख सकते हैं इक्कीस तीन सौ बिरानवे दो हज़ार बीस। तो गाइज इनकी जो सुनवाई होने वाली है, ठीक है, आप डायरी नंबर देख सकते हैं। और साथ ही दोस्तों मैं ये भी दिखाऊंगा SONI KUMARI का जो फ्रेंड वो भी है, उनकी सुनवाई कब होने वाली है। तो शायद केस मर्ज कर दी गई है, ठीक है, सभी के साथ एक साथ सुनवाई होने वाली है। तो वीडियो पे आप सभी अंत तक जरूर बने रहेंगे गाइज। और इनके देख सकते हैं जो जस्टिस है अशोक भूषण, ठीक है, और honourable M R justice Subhash Reddy, ठीक है फ्रेंड। और ये एस एल पी जो दायर हुई, हुई थी देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन संख्या, तो देख सकते हैं गाइज जो अभी जनरेटेड जो हुई है फ्रेंड देख सकते हैं बारह दो दो हज़ार इक्कीस, बारह दो दो हज़ार इक्कीस कंप्यूटर जनरेटेड लिखली बाय लिस्टेड ऑन। तो फ्रेंड इनकी जो टेंटेटिव जो डेट है बारह फरवरी को सुनवाई होने वाली है गाइस, ठीक है। और इनके जो फ्रेंड जो पिटिशन जो दायर की थी सत्यजीत कुमार, ठीक है, ये सिमडेगा के हैं निरंजन कुमार साहू, साथ ही रुपेश कुमार, ठीक है, ये अपना दुमका जिला के हैं, ठीक है, और जामा प्रखंड के गाइस, ठीक है। तो चलिए मैं अगले केस स्टेटस को चेक कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड आप सभी देख सकते हैं उनका भी जो डायरी नंबर है अलग है, मैं उनको भी फिल कर लिया हूँ। और देख सकते हैं the state of Jharkhand versus SONI KUMARI, ठीक है गाइज। और सबमिट पे क्लिक कर लिया हूँ तो देख सकते हैं इनका भी जो है जस्टिस अशोक भूषण और हॉर्नबिल जस्टिस सुभाष रेड्डी ही गाइज, ठीक है। और इनकी भी जो मर्ज की गई है। गाइज इनकी जो भी सुनवाई जो होने वाली है बारह दो दो हज़ार इक्कीस को होने वाली है। देखे देख सकते हैं मैं इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आप सभी को चेक करके स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड देख सकते हैं the state of Jharkhand secretary, ठीक है, सभी कुछ दी गई है। तो केस को मर्ज कर दिया गया है। और आप सभी के लिए दोस्तों एक अच्छी खबर है, जहाँ तक मुझे सुनने में आ रहा है दोस्तों अब बहुत ही जल्द केस को हैंडल कर लिया जाएगा, ठीक है। अब केस किसके पक्ष में आएगा दोस्तों, तेरह जिला वाले या इनकी भविष्य क्या होगी, ये अंधेरे में रखे गए हैं। सुप्रीम कोर्ट अब जल्द ही निर्णय ले सकती है, ठीक है। तो गाइज अब देखने वाली बात है तेरह जिला का जो भविष्य के जो फ्रेंड छात्र का क्या होगा, जो टीचर बन चुके हैं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट क्या निर्णय लेती है दोस्तों, अब आने वाले दिनों में पता चलेगा। ऐसे मैं भविष्यवाणी नहीं करूंगा, ऐसे मेरा भविष्यवाणी दोस्तों हंड्रेड परसेंट सटीक होता है, लेकिन बहुत सारे छात्र के कुछ नेगेटिव कमेंट आते हैं, इसलिए मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा, ठीक है। तो देखने वाली बात है दोस्तों, कल को सुनवाई में क्या होती है, या फिर से लंबे समय लिया जाएगा, अगले डेट की घोषित की जाएगी, तो ये देखने वाली बात होगी। तो मैं आप सभी को कल भी जो भी अपडेट होगा चैनल पे जानकारी दूंगा, तो आप सभी चैनल पे बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।